नमस्कार, मैं Sandeep Tiwari, target with Alok online institute से आपका मैथ्स का टीचर। आपकी UPTET की एग्जामिनेशंस के लिए प्रिपरेशन जो हम लोगों ने स्टार्ट करी है, उसी की श्रृंखला में आज मैथ्स का हम चौथा लेक्चर आपके सामने लेकर आए हैं। पिछले तीन लेक्चर्स के माध्यम से आपको मैथ्स की पूरी रूपरेखा को बनाने की जो है, जो एक तरीका होता है उसको आपको प्रेजेंट किया गया, उसको आपको बताया गया है। आज की इस क्लास के माध्यम से हम और नए नए टॉपिक्स पर डिस्कशन अपना स्टार्ट करेंगे। क्रमवार श्रृंखला में आपको क्लासेस मिल रही हैं जो कि आपको लगातार एक से एक चल करके, जैसे मैंने आपको पहले से भी बता रखा, हम स्पेशली इस प्रकार से नहीं प्रिपरेशन कर रहे हैं कि हम बीच बीच के टॉपिक्स को उठा करके आपके सामने ला रहे हैं। हम एक सिक्वेंशियल वे में चीज़ों को लेके आ रहे हैं जिसके थ्रू आप लोग जो है अपनी प्रिपरेशन को और स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। अगर हम लोग जैसे पिछले कुछ क्लासेस की रूपरेखा के बारे में बात करें तो वहाँ पे आपने जैसे नंबर सिस्टम के टर्म्स को स्टार्ट किया, उसके नंबर्स के फैक्ट्स को समझा, नंबर्स के बाद हमने रिप्रेजेंटेशंस की भी बात करी, तो अपनी पिछली दो तीन क्लासेस के माध्यम से ये चीज़ें आपने सीखी। आज हम क्लास की इस कड़ी में आपके सामने जो टॉपिक लेकर आए हैं वो बहुत महत्वपूर्ण होता है। एक से दो प्रश्न, जैसे हम आपको यही बताते आए कि लगातार जितने भी टॉपिक पढ़ रहे हैं, प्रश्नों का आने का जो उसमें चांसेस होता है उन तरह के प्रश्नों का वो बहुत ज़्यादा होता है। उसी श्रृंखला में आज के इस टॉपिक से भी प्रश्नों के आने के चांसेस बहुत ज़्यादा होंगे। तो आज का ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही यूजफुल टॉपिक है, जिसको हम लोग फ्रैक्शन कहते हैं। हम लोग यहाँ पर जिस टॉपिक की स्टार्टिंग करने जा रहे हैं उसका नाम है फ्रैक्शन। और फ्रैक्शन की इंपॉर्टेंस आप अननोन नहीं है, फ्रैक्शन के बारे में आप अच्छी तरह से जानते हैं। यह ऐसा टॉपिक होता है जो टॉपिक जनरली किसी क्वेश्चन में भी तो आता ही आता है, साथ साथ इसका अलग से प्रश्न बनता है, अलग से प्रश्न बनता है, इसके टर्म्स के ऊपर रिलेटेड प्रश्न बनता है कि क्या अप्रोच है, क्या इसका टर्म्स है। भिन्न को हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। भिन्न की उपयोगिता बहुत बड़ी होती है। पूरी मैथमेटिक्स में तीन ही प्रकार के नंबर यूज किए जाते हैं, या स्पेशली हम कह दें किसी भी संख्या को हम भिन्न संख्या में दिखा सकते हैं, किसी भी संख्या को भिन्न संख्या के रूप में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अगर भिन्न बना तो भिन्न दो चीजों से बनेगा, न्यूमरेटर रहेगा और डिनोमिनेटर रहेगा, मतलब अंश रहेगा और हर रहेगा। भिन्न बनने का मतलब ही होता है बंटवारा करना। जब किसी चीज को डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, उसकी बेसिक वैल्यू को डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है तो भिन्न बनता है। आप अंश को हर से डिवाइड करते हैं, मतलब अपनी प्रॉपर्टी जिसको अंश कहते हैं उसको कितने लोगों में डिवाइड करना है, चीज हमारा नीचे होता है, जो एक भिन्न का रूपरेखा आपको प्रोवाइड करती है, जो भिन्न का एक अप्रोच प्रोवाइड करता है। आपके पास अगर कुछ भी एक वैल्यू है, वो 5 की है, 10 की है, 15 की है, 20 की, 25 की, 50 की, तो हमारे सामने वो कंबाइंड होकर के जैसे ही उसको अगर हमें किसी में डिस्ट्रीब्यूट करना हुआ, कितने लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करना हुआ, तुरंत एक भिन्न बनकर आता है। भिन्न की सबसे बेसिक रिक्वायरमेंट होती है कभी भी हर का मान शून्य नहीं होना चाहिए, डिनोमिनेटर कभी भी शून्य नहीं होना चाहिए। अगर वो शून्य हो गया तो भिन्न नहीं बनेगा, वो अनडिफाइंड हो जाएगा, उस मान को परिभाषित नहीं किया जा पाएगा।
अब भिन्नों को कैसे समझते हैं हम लोग, यहाँ पर कोई भी नंबर आप उठा लीजिए। आपने कहा कि 2 है मेरे पास और उसको मुझे 3 लोगों में बांटना था, तो 2/3 बनकर आया। मेरे पास 1 रुपए की प्रॉपर्टी थी, 2 लोगों में बांटना था, या 1 रुपये था, या 1 करोड़ की प्रॉपर्टी थी, 1 लाख की प्रॉपर्टी थी, जो भी था, मतलब एक था उसको हमने 2 में बांटना था। 5 कमरे थे किसी के पास, उसको 2 लड़कों में बांटना था, 5/2। अब इसको भी एक्सप्लेन किया जाएगा धीरे धीरे। 7/5, 11/13, इस प्रकार से कुछ भी हम लोग ऐसे लिखते चले जाएं तो हमारे सामने एक भिन्न बनकर आता है जो अंश और हर का कॉम्बिनेशन होता है। बेसिक तौर पर जब भिन्न की शुरुआत की जा रही है तो भिन्न को हम उसके टाइप से डिस्कस करेंगे, टाइप से हम लोग पढ़ने की कोशिश करेंगे। टाइप्स देखिएगा भिन्न का क्या होता है। टाइप्स ऑफ फ्रैक्शन, भिन्नों के प्रकार की बात करें तो भिन्नों के कुछ इंपॉर्टेंट टाइप्स हैं, आप लोग उनको एक एक करके समझिए। देखिए सबसे पहले टाइप की हम लोग बात करने जा रहे हैं। सबसे पहला टाइप होता है प्रॉपर फ्रैक्शन। पहला फ्रैक्शन है प्रॉपर फ्रैक्शन, जिसको हम लोग समभिन्न कहते हैं या उचित भिन्न कहते हैं। आप हिंदी में इसको समभिन्न भी कह सकते हैं, समभिन्न कहते हैं। एक्चुअली यही भिन्न होता है, एक्चुअली यही भिन्न होता है सही सही। जैसे अगर हम किसी भी वैल्यू को किसी दूसरे से डिवाइड करें, जैसे 5 को हमने 2 से डिवाइड किया तो जाहिर सी बात है 2 2 मान सबको मिलेगा। जैसे किसी के घर में 5 कमरे थे, 2 लड़कों में बांटने थे, 2 2 कमरे तो प्रत्येक लड़के को मिल जाएगा, लेकिन एक कमरा बच जाएगा। जो बचेगा उसको फिर से डिवीजन किया जाएगा तो सही भिन्न वो बनकर आया। जो 2 2 मिला था वो तो पूर्णांक था। आपने अगर नंबर सिस्टम पढ़ा है अच्छी तरह से, उसमें देखा था कि पूर्णांक क्या है और भिन्न क्या है। पूर्णांक का मान हमेशा 1 होता है या 1 से बड़ा होता है, जबकि भिन्न की बात की जाए तो मान हमेशा और हमेशा 1 से छोटा होता है। इसलिए जो 1 से छोटा है वही सही सही भिन्न ही है। बाकी भिन्न का अप्रोच है, भिन्न का रूप है। जैसे अगर 5/2 लिखा गया तो भिन्न का रूप है, लेकिन सही सही भिन्न नहीं है। सही सही अगर भिन्न की बात करें, डिवीजन जो फ्रैक्शंस का हो रहा है वो बेसिक तौर पर आपका 1 से छोटा ही मान माना जाता है। प्रॉपर फ्रैक्शन ऐसे भिन्न होते हैं जिन भिन्नों की वैल्यू जो होती है 1 से छोटी होती है। अगर हम इसको x बटा y के रूप में लिखते हैं तो दो तीन चीजें हम आपको बता दें। यह भिन्न हमेशा 1 से छोटे होते हैं, यह भिन्न हमेशा 1 से छोटे होते हैं, जो हमको यह निर्देशित करते हैं कि x का मान छोटा होता है y से। x मतलब आपका अंश जो है वो छोटा होता है हर से, इसका मतलब यह भिन्न आपका प्रॉपर फ्रैक्शन बन जाता है या उचित भिन्न कहलाता है, समभिन्न कहलाता है। जैसे हमने कहा 2/5 है, आपने देखा कि अंश छोटा है हर से। ऐसे हमने 3/7 कहा, मैंने 12/11/15 कहा, 17/19 का। इस प्रकार से जो भी भिन्न बनकर हमारे सामने आए हैं वो सब के सब भिन्न आपके प्रॉपर फ्रैक्शन है, इनको हम समभिन्न कह सकते हैं। इन सभी भिन्नों में आपने देखा कि अंश छोटा है और हर इन सभी भिन्नों में क्या है, बड़ा है। तो इस प्रकार के भिन्नों को हम प्रॉपर फ्रैक्शन या समभिन्न कहते हैं। आप इन सब भिन्नों की सबसे पहली यहाँ पे जो कंडीशन है वो ये है, इसमें जो भिन्न बनेगा वो हमेशा एक से आपका छोटा रहेगा। चलिए, ये आपकी पहली कंडीशन हुई, भिन्न का पहला प्रकार हुआ। दूसरे टाइप पे हम लोग यहाँ पर बढ़ते हैं, दूसरे टाइप की बात करने जा रहे हैं। दूसरा टाइप आप देखिएगा, जैसे पहले हमने प्रॉपर फ्रैक्शन की बात करी, दूसरा भिन्न हम पढ़ेंगे सेकंड इम्प्रॉपर फ्रैक्शन।
Improper fraction. Improper fraction का मतलब क्या होता है? इसको हम विषम भिन्न कहते हैं, रूढ़ भिन्न कहते हैं। आप इसको विषम भिन्न यहाँ पे नाम दे सकते हैं, विषम भिन्न। अब विषम भिन्न का मतलब यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो भिन्न हमारे पास बनेगा x बटा y, वह मान एक से बड़ा होगा, वह मान एक से बड़ा होगा। जो भी विषम भिन्न बनेंगे वह मान हमेशा एक से बड़ा होगा, जिसमें हम कह सकते हैं जो x है वो ग्रेटर है y से, x जो है ग्रेटर है y से। आपने जैसे इस प्रकार से कह दिया कि जिसमें अंश जो होगा वो हर से हमेशा बड़ा होगा। ये ऐसे भिन्न का समूह होता है जिसमें अंश हर से हमेशा बड़े होते हैं। अगर हमने जैसे 5/2 कह दिया, हमने 17/15 कह दिया, हमने 22/13 कह दिया, हम कभी भी जब ऐसे भिन्न बनाएंगे जिसमें अंश हमारा बड़ा है भिन्न हर से, तो ऐसे भिन्न को हम लोग यहाँ पर इम्प्रॉपर फ्रैक्शन या विषम भिन्न कहते हैं। तो विषम भिन्न की जो सबसे बड़ी खासियत होती है कि उनके अंश हमेशा हर से बड़े होते हैं और यह मान भी पूरे भिन्न का हमेशा और हमेशा एक से क्या होता है, बड़ा रहता है। तो ऐसे भिन्नों को विषम भिन्न या इम्प्रॉपर फ्रैक्शन आप कह सकते हैं। तीसरे भिन्न की बात करें जो रिलेटेड होता है सम और विषम दोनों भिन्नों से, तो वह भिन्न आपका मिक्स्ड फ्रैक्शन कहलाता है। मिक्स्ड फ्रैक्शन आपका नेक्स्ट भिन्न है जिसको हम लोग हिंदी में मिश्रित भिन्न कहते हैं। इसको हिंदी में हम लोग मिश्रित भिन्न कहते हैं। अब मिश्रित भिन्न कॉम्बिनेशन होता है, मैं आपको बता दूं यह सम और विषम मतलब प्रॉपर और इम्प्रॉपर का कॉम्बिनेशन होता है, इम्प्रॉपर का कॉम्बिनेशन होता है। इसमें प्रॉपर भिन्न भी इन्वॉल्व होता है और इम्प्रॉपर भिन्न भी इन्वॉल्व होता है, तब जाकर के मिश्र भिन्न बन पाता है। यह मान भी हमेशा एक से बड़े होते हैं, लेकिन इसमें दोनों की चीज, दोनों वैल्यूज का इन्वॉल्वमेंट होता है। जैसे अगर आपने किसी एक भिन्न को लिया, वो भिन्न आपका इम्प्रॉपर है, वह भिन्न आपका इम्प्रॉपर है, आप उसको x बटा y के रूप में लिखे हुए हैं, आप उसको चाहेंगे तो उसको मिक्स्ड में मतलब मिश्रित में आराम से कन्वर्ट कर सकते हैं। कन्वर्जन का जो तरीका होता है वो ये होता है कि अगर हमने जैसे जो भिन्न है हम y से x को भाग देते हैं, y से x को भाग देते हैं, जो हमारे पास बार जाता है, अगर सपोज करिए a बार गया, बार जाने के बाद जो भी आया, मान लीजिए p आया और यहाँ पे रिमाइंडर अगर t b आया, तो हम लिख सकते हैं यहाँ पर x जो होगा वो इक्वल टू हो जाएगा, या हम ऐसे लिख सकते हैं कि x is equal to a b, मतलब यहाँ पर y into a, y into a plus b हो जाएगा। मतलब आप इस तरह से इस भिन्न को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। हम इसको एक नंबर के माध्यम से करके दिखाएंगे तो जल्दी आपको चीज़ें समझ में आएगी। आप लोग ध्यान दीजिएगा, किसी भी इम्प्रॉपर को मिक्स्ड में कन्वर्ट कर सकते हैं, मिक्स्ड को इम्प्रॉपर में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे अगर हमने लिखा 15/7, आप 7 से डिवाइड करिए 15 को, दो बार गया, 7 दूना 14, 14 1 15, 2 सही 1/7, 2 सही 1/7 यहाँ पर एक हमारे सामने मिक्स्ड, जैसे इसको हम इम्प्रॉपर कहेंगे तो इसको आप मिक्स्ड भिन्न कह सकते हैं। आप ऐसे कुछ समझ सकते हैं मिक्स्ड और इम्प्रॉपर को कि आप अगर मिक्स्ड दिया है, जैसे हमने यहाँ पे इसी को अगर हम लोग इस फॉर्मेट में लाना चाहते हैं तो 7 दूना 14 करते हैं, प्लस 1 15 कर दिया, बटा 7 कर दिया, तो यह मिक्स्ड भिन्न आपका इम्प्रॉपर में कन्वर्ट हो जाता है। तो आप जब कभी भिन्नों में देखते हैं कि पूर्णांक भी लगा होता है और भिन्न भी लगे हैं, तो ऐसे भिन्नों को हम मिक्स्ड फ्रैक्शन कहेंगे। 2 सही 1/3 है, 4 सही 2/7 है, 3 सही 2/15 है या 7 है। ऐसे भिन्न आपके मिक्स भिन्न या इम्प्रॉपर भिन्न के कॉम्बिनेशंस कहे जाते हैं। मतलब आप इन भिन्नों को मिक्स्ड भिन्न या मिक्स्ड फ्रैक्शन या इम्प्रॉपर भिन्न, सॉरी मिक्स्ड फ्रैक्शन या आप इसको मिश्रित भिन्न हिंदी में कह सकते हैं, इसका नाम दे सकते हैं। मिक्स्ड फ्रैक्शन के बाद अगला जो बहुत इंपॉर्टेंट भिन्न होता है उसकी बात अगर हम लोग करें, जिसको हम कहेंगे डेसिमल फ्रैक्शन। डेसिमल फ्रैक्शन की बात की जाए, जिसको हिंदी में हम लोग दशमलव भिन्न कहते हैं। हिंदी में हम लोग दशमलव भिन्न कहते हैं। दशमलव भिन्न पहली चीज समझ लीजिए क्या होते हैं। दशमलव भिन्न वह भिन्न होते हैं जिन भिन्नों का जो हर होता है या तो 10 हो, या तो 100 हो, या तो 1000 हो, 10,000 हो, लाख हो, ऐसे भिन्नों को दशमलव भिन्न कहते हैं। अब आप जैसे किसी भिन्न, जैसे हमने कहा 7/10 है, हमने कहा 12/100 है, हमने कहा 17/100 है, 133/1000 है, इस प्रकार का भिन्न है जिसमें हर जो है 10 हो, 100 हो, 1000 हो, लाख हो, करोड़ हो, कुछ भी हो, मतलब ऐसा हो कि 10 के ऊपर लगी किसी घात से, 10 के ऊपर लगी किसी धनात्मक घात से बनी एक संख्या हो, मतलब 10 के अलावा जो हमारे पास जैसे जो संख्या होंगी तो 100 हो सकती हैं, 1000 हो सकती हैं, 1 लाख हो सकता है, 10,000 हो सकता है। इस प्रकार की संख्याएं जिस किसी भी भिन्न के हर में होंगी वह भिन्न आपका दशमलव भिन्न या आपका डेसिमल फ्रैक्शन कहलाएगा। तो डेसिमल फ्रैक्शन के कॉन्सेप्ट को आपने अच्छी तरह से देखा, समझा। देखिए अब भिन्न के और इंपॉर्टेंट फेज की तरफ हम लोग आगे बढ़ने जा रहे हैं। उस भिन्न की बात करें जो अगला टाइप हमारे पास भिन्न का है वो है आपका terminating and non terminating fraction. Terminating, ध्यान दीजिएगा सब लोग, terminating and non terminating, terminating and non terminating fraction. Terminating को कहेंगे भाज्य, मतलब कटने वाला, और नॉन टर्मिनेटिंग को कहेंगे अभाज्य, जो ना कट सके। भिन्न, भाज्य भिन्न और अभाज्य भिन्न, मतलब ऐसे भिन्न जो टर्मिनेट हो जाते हों, जो कटते हों उसको टर्मिनेटिंग कहेंगे, जो नहीं कटते हैं उनको हम लोग अभाज्य भिन्न कहेंगे, नॉन टर्मिनेटिंग फ्रैक्शन कहेंगे। अब यहाँ पे टर्मिनेट होना और ना होने की स्थिति को भी समझाना आपके लिए बहुत जरूरी है। जैसे हम कोई भिन्न लिखेंगे, सपोज करिए, देखिएगा कैसे हम यहाँ पे कैटेगरी के हिसाब से चीज़ों को समझाते हैं। जैसे अगर मैंने लिख दिया यहाँ पर, पहले इससे पहले भी एक चीज़ मैं आपको बता देना जरूरी समझूंगा कि एक भिन्न का होता है सरलतम मान, भिन्न का एक सरलतम मान, अभी हम उसको थोड़ी देर में आपको क्लियर कर देंगे। पहले यहाँ पे जैसे ऐसे भिन्नों की बात की जाए, जैसे हमने कहा आपके सामने है 24 बटा यहाँ पर 6 है। अब 24 बटा 6 है तो आपको पता है 6 से 24 पूरी तरह से कट जाएगा, तो ये टर्मिनेटिंग है। आपने कहा 24 बटा 5 है तो आप कहेंगे सर ये कटेगा, हमने कहा बिल्कुल कट जाएगा, ये भले ही दशमलव के कुछ अंकों के बाद कट जाए तो इसको भी हम टर्मिनेटिंग कहेंगे। आपने 17 बटा 5 कह दिया, इसको भी हम टर्मिनेटिंग कहेंगे। आपने 22 बटा 4 कह दिया, ये भी टर्मिनेटिंग है। आपने यहाँ पर आपने यहाँ पर 23 बटा यहाँ पर आपने 23 बटा आपने 16 कह दिया, ये भी टर्मिनेटिंग होगा। 17 बटा आपने 25 कह दिया, ये भी टर्मिनेटिंग होगा। टर्मिनेटिंग का मतलब दो तरह से होता है, एक तो पूर्णतः कटना, जैसे देखिए कंप्लीटली टर्मिनेटेड है, एक होता है दशमलव के कुछ अंकों के बाद जाकर कटना। तो एक ऐसा भिन्न का कॉम्बिनेशन जो कि किसी भी तरह से कट जाए, चाहे पूरी तरह से कट जाए, चाहे दशमलव के कुछ अंकों के बाद जाकर कट जाए, उसको हम टर्मिनेटिंग ही कहेंगे, उसको हम भाज्य भिन्न ही कहेंगे। भले ही दशमलव के कुछ अंकों के बाद आप 24 को जब 5 से डिवाइड करेंगे, आप 17 को जब 5 से डिवाइड करेंगे, 22 को 4 से डिवाइड करेंगे, 23 को 16 से डिवाइड करेंगे, इनमें से किसी को भी अगर हर से डिवाइड किया जाएगा तो वह पूरी तरह से भले ना कटेगा, लेकिन दशमलव के कुछ अंकों के बाद जरूर कट जाएगा। तो चाहे पूरी तरह से कट जाए, चाहे दशमलव के कुछ अंकों के बाद कट जाए, टर्मिनेटिंग उसका नाम हो जाएगा, उस भिन्न का अप्रोच टर्मिनेटिंग हो जाएगा। बात इस चीज को आप लोग समझ रहे होंगे। नॉन टर्मिनेटिंग का मतलब ना तो पूरी तरह से कटे, ना दशमलव के कुछ अंकों के बाद कटे, मतलब आप जब उसको विभाजित करें तो किसी भी हालत में कट ना पाए। तो जैसे हमने यहां पर कहा 1/3 है, हमने कहा 2/7 है, 13/6 है, 15/7 है। इस प्रकार का कोई भी भिन्न अगर आप उठा लीजिए, जो कि आप ऐसे भिन्नों को नॉन टर्मिनेटिंग फ्रैक्शन कहेंगे। जब आप इसको डिवाइड करेंगे तो आप दशमलव के बाद चलते चले जाएंगे, चलते चले जाएंगे, कभी भी समाप्त नहीं हो पाएगा, मतलब ये पूरी तरह से विभाजित नहीं होगा, ना तो दशमलव के बाद ही विभाजित हो पाएगा। ये विभाजित नहीं हो पाते हैं। लेकिन अब इसको थोड़ा हमारे लिए समझना अब एक बड़ा चैलेंज है कि आप कैसे समझ पा रहे हैं कि कोई भिन्न विभाजित हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, कोई भिन्न विभाजित हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। इसके पहले मैं एक कहता हूं, this is called, देखिए एक चीज और हम आपको यहां पे बता दें, सिंप्लीफाइड फॉर्म ऑफ फ्रैक्शन, भिन्न का सरलतम मान। अब आप कहिए भिन्न का सरलतम मान थोड़ा समझना बहुत जरूरी था, इसलिए हम इसको यहीं पे बता देना जरूरी समझेंगे आपको। भिन्न का सरलतम मान क्या होता है? जैसे आप कह दीजिए क्या यह भिन्न का एक सरलतम मान है? नहीं है, क्योंकि जब दोनों अंश और हर किसी एक ही कॉमन संख्या से कट जाएंगे तो वह भिन्न का सरलतम मान नहीं होगा। अब यह भिन्न का सरलतम मान हो जाएगा। 5/6 दोनों किसी एक ही कॉमन संख्या से नहीं कट सकते हैं। आपसे मैंने पूछा क्या 35/15 भिन्न का एक सरलतम मान है? आप कहेंगे नहीं है। 3 5 या 15 होता है, 5 7 35, 7/3 भिन्न का एक सरलतम मान होगा। थोड़ा सा इसको दिमाग में बस रखे रहिएगा कि सरलतम मान क्या होता है। जब अंश और हर किसी एक ही संख्या से जब कटना बंद कर देते हैं, किसी एक कॉमन संख्या से कटना बंद कर देते हैं, तो जो भिन्न हमको प्राप्त होता है वह भिन्न का सरलतम मान कहा जाता है। अगर आप किसी एक ही कॉमन संख्या से दोनों को डिवाइड कर सकते हैं तो वह भिन्न का सरलतम मान नहीं कहा जा सकता है। ये पहचान करना बड़ा आवश्यक है कि आप जैसे कोई भिन्न आपको दिखे, आप उसको देख करके जस्टिफाई कर पाए कि यह भिन्न सरलतम है। ये बात तो जानकारी में रखना ही है और ये चीज आसान भी है डिफाइन करना, लेकिन इस बात को जानकारी में रखना कि भिन्न टर्मिनेटिंग है कि नॉन टर्मिनेटिंग है, इसको थोड़ा सा हम चैलेंजिंग फेस करते हैं।
एज ए चैलेंज लेते हैं कि मतलब इसको समझदारी से हम समझ पाएं कि यह भिन्न हमारा पूरी तरह से डिवाइड हो जाएगा कि नहीं हो पाएगा। इसको कैसे समझेंगे मैं आपके इसके बारे में थोड़ा सा आपको समझाऊंगा। ध्यान दीजिएगा, हम थोड़ा सा अभी नॉन टर्मिनेटिंग और टर्मिनेटिंग की ही बात कर रहे हैं यहाँ पर। तो भिन्न पूरी तरह से विभाजित है कि नहीं है, तो मैं यहाँ पर लिख रहा हूं टर्मिनेटिंग, टर्मिनेटिंग, और यहां पर मैं लिख रहा हूं नॉन टर्मिनेटिंग, नॉन टर्मिनेटिंग। तो मैं आपको एक कंडीशन बता देता हूं, उसके हिसाब से हम लोग यहां पे पहचान कर पाते हैं। जब किसी भी भिन्न, जैसे हमने लिखा x बटा y, अगर मेरा हर जो है, हर 2 की पावर m into 5 की पावर n के रूप में हो, अगर किसी भी भिन्न का हर 2 की पावर m into 5 की पावर n के रूप में हो, जहां पे मैं आपको बता दूं कि m और n जो हैं वो ग्रेटर are equal to 0 हो, मतलब 0 हो सकते हैं, 1 हो सकते हैं, 2, मतलब पॉजिटिव घात हो सकती है, नेगेटिव घात नहीं हो सकती है। 2 की पावर में कोई घात हो, 5 की पावर में कोई घात हो और दोनों का कोई भी गुणा हो, ऐसा कभी किसी का हर होगा तो अभिन्न हमेशा और हमेशा टर्मिनेटिंग कहा जाएगा, उस भिन्न को टर्मिनेटिंग कहेंगे। इस तरह के हर के ना होने पर भिन्न हमेशा नॉन टर्मिनेटिंग हो जाएगा। अगर यस इस फॉर्मेट में है तो टर्मिनेटिंग है, नहीं है तो नॉन टर्मिनेटिंग है। किसी भिन्न के हर में अगर 2 और 5 के अतिरिक्त कोई संख्या मिलती है भिन्न के सरलतम मान में, याद रखिएगा किसी भिन्न के सरलतम मान का हर यदि 2 की पावर m into 5 की पावर n के रूप में होता है, जहां पे m और n कोई भी एक पूर्णांक संख्या होती है, धनात्मक पूर्णांक संख्या होती है, तो वह भिन्न हमेशा आपका टर्मिनेटिंग फ्रैक्शन कहलाता है, आपका विभाज्य भिन्न कहलाता है। अगर 2 और 5 के अतिरिक्त कोई भी चीज आएगा तो अभिन्न आपकी अभाज्य भिन्न, आपकी नॉन टर्मिनेटिंग फ्रैक्शन कहलाएगी। अब आप इसको बात को समझिए कि हमको अगर जैसे पहचान करना है कि भिन्न टर्मिनेटिंग है कि नॉन, मतलब थोड़ा सा 2 और 5 को रखने की स्थिति देखिएगा। जैसे अगर हमने कहा कि हम m की जगह 0 पुट कर दें या n की जगह 0 पुट कर दें, तो मतलब 2 हो सकता है किसी के हर में केवल 2 हो सकता है, केवल 5 हो सकता है, केवल 2 हो सकता है, केवल 5। अब आप कहोगे केवल 2 क्यों, जबकि 5 भी है, बिल्कुल 5 रहेगा, लेकिन 5 की पावर हो सकता है 0 हो जाए। 2 की पावर 0 होने पर केवल 5 होगा और 5 की पावर 0 होने पर केवल 2 होगा। दोनों की पावर 1 1 होने पर 2 और 5 का गुणा मतलब 10 हो सकता है, 4 हो सकता है, 25 हो सकता है, 16 हो सकता है, 8 हो सकता है, 125 हो सकता है, 16 हो सकता है और 625 हो सकता है। इसी क्रम में ये अपने पावर्स में बढ़ता जा सकता है, अपने पावर्स में बढ़ता जा सकता है। किसी भी भिन्न के हर के सरल या किसी भी भिन्न के सरलतम मान में हर यदि 2 हो, 4 हो, 8 हो, 16 हो, 32 हो, 64 हो, ऐसे हो, या 5 हो, 25 हो, 125, 625, इस क्रम में हो, या इनमें से किसी एक का गुणा हो, इनमें से किसी एक का गुणा हो, तब वह भिन्न हमेशा और हमेशा आपका नॉन टर्मिनेटिंग फ्रैक्शन कहलाएगा। इनके अतिरिक्त अगर कुछ भी किसी भिन्न के सरलतम मान में रहेगा, 2 और 5 के अतिरिक्त कुछ भी रहेगा, या 2 से बनी घात पर कोई संख्या या 5 से बनी घात पर कोई संख्या, इनके अतिरिक्त कुछ भी रहेगा तो भिन्न आपका नॉन टर्मिनेटिंग फ्रैक्शन अभाज्य भिन्न कहलाएगा। जैसे अगर हमने कहा किसी के हर में जैसे 6 आ गया, 17/6, अब आप देखेंगे 6 है तो आप कहोगे 2 तो है, लेकिन 2 के साथ साथ यहां पर 3 भी है। इसको देखिए 2 गुणे 3 समझ सकते हैं, 2 तो है लेकिन 3 है, इसलिए नॉन टर्मिनेटिंग होगा। आपने कहा कि 23/15 है, तो 5 तो है, 5 तो है, लेकिन 5 के साथ साथ 3 है, इसलिए नहीं कटेगा, नहीं टर्मिनेट होगा। लेकिन यही चीज अगर 23 बटा केवल 25 होता तो पूरी तरह से जरूर कट जाता। तो आपको बस यही इतना पहचान करने में रखना है दिमाग कि जो है भिन्न हमारा पूर्णतः विभाजित होगा या पूरी तरह से, मतलब दशमलव के कुछ अंकों के बाद भी विभाजित होगा, तो टर्मिनेटिंग तभी कहा जाएगा जब उसके हर में 2 और 5 के अलावा कोई अन्य मान ना हो, 2 की घात से बनी कोई संख्या हो, 5 की घात से बनी कोई संख्या हो, इसके अतिरिक्त कोई भी मान ना हो, तो वही भिन्न आपका टर्मिनेटिंग फ्रैक्शन कहलाएगा। यह बात आपको समझ में आ गई होगी। इस तरह से हम पहचान कर सकते हैं। कभी कभी ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं कि भिन्न दिया गया और आपको पहचान करनी हुई कि वह भिन्न हमारा टर्मिनेटिंग है कि नहीं। अच्छा, कुछ लोग तो भाग दे करके भी पहचान कर लेंगे, ऐसी बात नहीं है। आप बिना भाग दिए करना चाहेंगे और हमेशा एग्जाम में यही अप्रोच आपका अप्लाइड होता है और उससे रिलेटेड कोई भी प्रश्न भी बनते हैं, तो इसलिए इस जानकारी को रखना बहुत ही आवश्यक है। भिन्न के एक सबसे बेहतर मॉड्यूल को जो हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं, जैसे हमने आपको बताया कि हम यहाँ पर एक फ्रैक्शन की बात कर रहे हैं, हम यहाँ पर एक फ्रैक्शन की बात कर रहे हैं, भिन्न की बात कर रहे हैं, दशमलव की बात कर रहे हैं, हम एक फ्रैक्शन की बात कर रहे हैं। तो मैंने एक चीज आपको बताया कि जो फ्रैक्शन है वो दो है, या तो टर्मिनेटिंग है या तो नॉन टर्मिनेटिंग है। टर्मिनेटिंग है या तो नॉन टर्मिनेटिंग है। अगर वो नॉन टर्मिनेटिंग है तो 100% जो फ्रैक्शन आप पढ़ेंगे जो नॉन टर्मिनेटिंग होगा वह फ्रैक्शन हमेशा और हमेशा रिकरिंग होगा। वह हमेशा क्या होगा? रिकरिंग होगा। इसको हिंदी में आवर्ती कहते हैं, या भिन्न आपका रिकरिंग होगा या रिपीटिंग होगा, इसको हम आवर्ती कहते हैं। जो भिन्न नॉन टर्मिनेटिंग होंगे, टर्मिनेटिंग को छोड़ दीजिए, अब जो नॉन टर्मिनेटिंग होंगे वो आवर्ती होंगे, 100% आवर्ती होंगे। और आवर्ती भी बनेंगे तो दो प्रकार से बनेंगे, आवर्ती भी बनेंगे तो दो प्रकार से बनेंगे, एक प्योर होगा, एक आपका मिक्स्ड होगा। प्योर मतलब पूर्णतः, प्योर मतलब पूर्णतः आवर्ती होगा और एक आपका मिश्रित आवर्ती होगा। अब आप कहोगे सर ये आवर्ती पहले बताइए, तो आवर्ती जानना जरूरी है कि आवर्ती क्या है। आवर्ती कुछ ऐसा, जैसे हमने कहा 10/3 है तो पता तो चला नॉन टर्मिनेटिंग है, तो आप इसको रिकरिंग के रूप में लिख सकते हैं। कैसे? जैसे हमने 3 को 10 से भाग दिया तो पॉइंट पॉइंट लगाने की जरूरत नहीं, 3 3 9 हुआ, 1 आया, दशमलव लगाएंगे 0, 3 फिर 9, 1 हुआ 0, फिर इसी तरह से बढ़ता चला गया, तो 3.3333 बढ़ता जा रहा है। इसको 3.3 के ऊपर ऐसे बार लगा सकते हैं। आवर्ती दिखाना मतलब आप बार लगा दी, जैसे आपने लगाया पॉइंट एक्स के ऊपर बार, या पॉइंट हम x के ऊपर ऐसे डॉट लगा दें, मतलब एक ही है। पॉइंट x y z के ऊपर पूरे के ऊपर बार लगा दें, या तो 0 पॉइंट x y z यहां एक लगा दें, यहां एक लगा दें, दोनों का मतलब एक ही होता है। अब आप इस प्रकार से जब संख्याओं को लिखते हैं, वो संख्याएं आपकी कुछ भी हो सकती हैं, संख्याएं आपकी कुछ भी हो सकती हैं। जैसे 0.12 के ऊपर बार हो सकता है, 0.123434 के ऊपर केवल बार हो सकता है, 0.1253 पूरे के ऊपर हो सकता है। तो इस प्रकार से बार लगा होता है। जब बार लग गया तो इसका मतलब रिपीटिशन, वह टर्म अपने आप को बार बार दोहराता है। जैसे 3 3 3 3 3 3 बार बार आ रहा था और अनंत तक आता रहता, तो उसको ही आवर्ती कहते हैं हम लोग। अब यहाँ पे जैसे किसी में 1 2 1 2 1 2 1 2 बार बार आ रहा है तो उसको भी आवर्ती कह सकते हैं। तो आपने देखा कि दो प्रकार के आवर्ती हुए, एक तो पूर्णतः आवर्ती हुए और एक आपके मिश्रित आवर्ती हुए। और लिखने का तरीका आपने कुछ इसी प्रकार से समझा जो मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूं कि लिखने का तरीका कुछ ऐसा ही होता है। अब अगर यहाँ पे सीखना है हमको कि जैसे पूर्णतः और मिश्रित में क्या फर्क है, मैं आपको इस चीज को दिखा देता हूं। देखिए, हमें तो पढ़ना फिलहाल रिकरिंग है, तो रिकरिंग मतलब हमें आवर्ती पढ़ना है, हमें आवर्ती भिन्न पढ़ना है, जिसको इंग्लिश में हम लोग रिकरिंग कह रहे हैं। आपने देखा कि रिकरिंग में पूर्णतः क्या था और मिक्स्ड क्या था। जैसे प्योर क्या था, प्योर को हम पूर्णतः कहेंगे, प्योर को हम लोग पूर्णतः कहेंगे, इसको मिक्स्ड कहेंगे। तो आप ध्यान दीजिए, जैसे इसको मिश्रित कहेंगे, मिश्रित। अब पूर्णतः में जैसे हमने पूरे के ऊपर, जब किसी भी टर्म में पूरे के ऊपर बार लगा होता है, हर पद बार से भरा होता है, तो उसको हम लोग यहां पर प्योर रिकरिंग कहते हैं। लेकिन जैसे ही किसी में कुछ पदों के ऊपर बार लगा है, कुछ के ऊपर बार नहीं लगा होता है, तो उसको हम मिक्स्ड रिकरिंग कहते हैं। आप इसको इस तरह से दिखा सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका प्योर रिकरिंग और मिक्स्ड रिकरिंग का एग्जाम्पल हो गया। इसमें रिकरिंग होने के लिए कुछ तथ्य होते हैं, कुछ फैक्ट्स होते हैं, उनको भी समझना बहुत जरूरी है। समझने का मतलब कुछ इस प्रकार से, जैसे आपको पता है कि 0 पॉइंट जैसे 5 का बार है, इसका मतलब 0 पॉइंट ये आपके पास पता होना चाहिए 5 5 5 5 5 5 अनंत तक चलता जा रहा है, अनंत तक चलता जा रहा है। इसको लिखने का तरीका यही है। इसका मतलब रिकरिंग की अपनी कुछ कंडीशंस हैं। कंडीशंस क्या है उसको आप लोग थोड़ा समझना होगा। जैसे अगर मैंने कहा 0.123, अगर हमने इसके ऊपर बार लगा दिया तो चलेगा, 0.25 पूरे के ऊपर बार लगा दिया तो चलेगा, मतलब ये रिकरिंग होगा, ये रिकरिंग होगा। जैसे हमने कहा 0.23 और मैंने 2 के ऊपर बार लगा दिया, 3 को छोड़ दिया, या 12 के ऊपर लगा दिया, 3 को छोड़ दिया, तो पॉसिबल नहीं है। अब आप कहेंगे क्यों नहीं है? इसलिए नहीं है क्योंकि 12 12 अनंत तक जाएगा, उसके बाद 3 सोचा जा रहा है। जब आप अनंत तक ही नहीं पहुंच पाएंगे तो 3 कहां से सोच पाएंगे? कभी भी दशमलव के इस साइड के पदों के ऊपर बार नहीं लगता। आप सोचिए हम इसके ऊपर लगा दे, संभव नहीं है। पूर्णांक साइड में रिपीटिंग नहीं होता है, रिकरिंग नहीं होता है। जो रिकरिंग होगा हमेशा दशमलव साइड में होगा और अंत तक होगा। कभी कभी जो है जैसे इस तरह का दिया हो, जैसे हमसे कहा गया 0.2 का बार है, तो आप इसको कह सकते हैं 0 पॉइंट अगर 22 का भी बार होगा तब भी उसका मतलब यही होगा, या 0.222 का बार होगा तब भी उसका मतलब यही होगा, या जितने भी पद लगा दें सबके ऊपर बार लगा दें उसका मतलब एक ही होगा। क्यों होगा बताइए? क्योंकि इसको भी मतलब हम 0.222222 करके बढ़ते जा रहे हैं, इसमें भी 0.222222 करके ही बढ़ते जा रहे हैं। ऐसा तो है नहीं कि यहाँ पे इवन पे रुक जाएगा, कहीं पे रुकने की संभावना ही नहीं। इसलिए कभी भी अगर समान पदों की बात की जाए तो चाहे जितने पदों के ऊपर बार लगाया जाए उन सभी का मान एक ही होता है, उसमें कोई चेंज नहीं होता है। यहाँ पे जो मेन टास्क है टू कन्वर्टिंग the, जैसे आप यहाँ पर जो बनाते हैं जो आवर्ती होता है, आवर्ती को उसके वास्तविक भिन्न स्वरूप में लाना, उसके वास्तविक भिन्न स्वरूप में लाना सबसे बड़ा टास्क है। अब आप ध्यान दीजिए कि आवर्ती से कैसे उसका भिन्न स्वरूप बन पाता है, आवर्ती से उसका भिन्न स्वरूप कैसे बन पाता है। जैसे कभी आपको कोई कहे 0.3 के ऊपर बार है, 0.3 के ऊपर बार है, तो इसका भिन्न स्वरूप वास्तविकता में क्या होगा। इसके लिए मैं कुछ रूल आपको बता देता हूं, रूल को समझ लीजिए। रूल ये है कि जैसे कभी 0. P के ऊपर बार लगा है तो आप तुरंत उस वैल्यू को p बटा 9 कर दीजिए। अब आप कहोगे 9 9 मतलब इतनी बार 9 लिखेंगे जितना इसके ऊपर बार लगा होगा। जैसे हमने कहा 0. PQ के ऊपर बार लगा है तो आप इसको PQ बटा 99 लिखेंगे, क्योंकि जितने पदों के ऊपर बार लगा रहेगा उतने पद उतने 9 यहाँ पे लिखे जाएंगे। 0. PQR के ऊपर अगर बार लगा है तो आप PQR बटा 999 लिखेंगे। इसी तरह से 0. अगर PQRS कुछ भी पद है हमारे पास, अगर उसके बार ऊपर बार लगा होगा तो उन पदों को लिखने के बाद उतनी बार नीचे 9 लिख दिया जाता है। याद रखिएगा, उतनी बार नीचे 9 लिख दिया जाता है। जैसे अगर 0.3 के ऊपर बार लगा है तो मैं इसको लिख क्या सकता हूं, 3/9 मतलब 1/3। ऐसे अगर किसी ने कहा होता 0.12 का बार क्या होगा तो हम कहेंगे भैया 12/99। किसी ने हमसे कहा 0.123 का बार क्या होगा, हम कहेंगे 123/999। पॉसिबल हो तो काट दीजिए, 3 2 5 1 6 कट रहा है तो कट रहा है तो 3 चौके 12, 3 1 के 3, ये 3 बार 3, तो आपके पास 41/331 हो जाएगा। आप किसी को भी वेरीफाई कर सकते हैं, डिवाइड करके चेक कर लीजिएगा, वही चीज आपका रिपीट होना शुरू हो जाएगा। जब कभी भी सिंगल वैल्यूज हमारे पास या इस तरह के कॉम्बिनेशंस आपको दिए गए हों और उनके ऊपर बार लगाया गया हो, तो बार को हटाने का सिस्टम ये होता है, अगर सभी पदों के ऊपर बार लगा है तो आपको क्या करना पड़ता है कि जो पद हमारे पास जितने दिए होते हैं उन पदों को लिखा जाता है, लिखने के बाद उतनी बार 9 लगा दिया जाता है जितने पदों के ऊपर बार लगा गया है। इस तरह से आप एक भिन्न बनाते हैं जो भिन्न आपके पास यहाँ पर आवर्ती से वास्तविक भिन्न स्वरूप में कन्वर्ट हो पाता है। इसके दूसरे भी अप्रोच हैं, दूसरे भी प्रकार के और प्रश्न हैं, उन प्रश्नों को भी आप देखिए। जैसे अगर हमसे कोई कहेगा 0.1 अप टू केवल 2 के ऊपर बार लगा है, अब की बार यहाँ पे कुछ छूटा है, कुछ के ऊपर बार लगा है, तो इसको भी करने का तरीका है, रूल समझ लीजिए। जैसे आपको कोई कहे 0. PQ, केवल Q के ऊपर बार लगा हो, ऐसे स्थिति में आप पहले पूरे भिन्न को पूरी संख्या को लिख दिया करें PQ, उसमें से उसको घटा दीजिए जिसके ऊपर बार नहीं लगा है, जिसके ऊपर बार नहीं लगा उसको हटाइए।
फिर नीचे जाइए और जितने पदों के ऊपर बार लगा है उतनी बार 9 लिखेंगे और जितने के ऊपर नहीं लगा है उतनी बार 0 लिख देंगे। जैसे इसमें देखिए एक के ऊपर बार लगा था, एक के ऊपर नहीं लगा था, तो जितने के ऊपर लगा है उतनी बार 9 लिखा, जितने के ऊपर नहीं लगा उतनी बार हमने यहाँ पे 0 लिख दिया। अब आप देखिए <coughs> अगर जैसे 0.PQR है, अब इसको लिख सकते हैं हम लोग पूरा PQR minus करेंगे P, divide करेंगे 9910 से। अब आप इसको समझ सकते हो क्यों हमने 2 बार 9 लिखा। और हमको क्या करना है, पहले पूरा नंबर लिखना होता है, उसमें से उसको घटाना होता है जिसके ऊपर बार नहीं लगा होता है। फिर हमें उतनी बार 9 लिखना होता है जितने के ऊपर बार लगा होता है, उतनी बार 0 लिखना होता है जितनी बार बार नहीं लगा होता है। अब आप देखिए जैसे केवल RS के ऊपर लगा है, तो अब आप लिखेंगे PQRS minus PQ बटा 9900। आप लिख सकते हैं इस चीज को। इसी तरह से अगर और रूल्स की बात की जाए, हमने कहा 0.PQRS और हम 3 के ऊपर लगाए तो इसको लिख सकते हैं PQRS minus P upon 99910। तो आप इस तरह से रूल बनाते हैं, रूल जो बना है इसी पे पैटर्न बना है, इसी तरह से बना है। अब आप इसको जैसे कन्वर्ट करेंगे तो क्या लिखेंगे, पूरा लिखेंगे सबसे पहले 12 माइनस 1 बटा 9 के बाद 1 0, तो इसका मतलब हो गया 11 बटा 90। इसका आंसर हो जाए 11 बटा 90। आपसे मैंने कहा 0.123, 23 के ऊपर बार लगा तो 123 माइनस 1, 123 माइनस 1 बटा 2 बार 9 1 बार 0, तो 122 बटा 990 हो जाएगा। अभी ये कट सकता है तो आप इसको काट भी सकते हैं, सरलतम मान में ला सकते हैं। 0.2345, 45 के ऊपर लगा तो हम लिख सकते हैं 2345 माइनस 23 डिवाइडेड बाई 9900। आप इसको जो पॉसिबल हो कैंसिलेशन कर लीजिए। जैसे 3 में से 5 से 3 निकला 2, 4 से 2 निकला 2, 3 हुआ 2 हुआ, 2322 बटा भी कटेगा तो आप इसको सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिख सकते हैं 0.21354 और इस पूरे के 354 के ऊपर लगा है तो आप लिख सकते हैं 21 354 माइनस 21 बटा 3 बार 9 1 2 बार 0। आप इसको घटा दीजिए, 4 में से 1 3, 5 से 2 निकला 3, 3 1 2 बटा 99900। इस तरह से आप किसी भी भिन्न जो कि वास्तविक आवर्ती रूप में दिया है उसको वास्तविक भिन्न स्वरूप में आराम से कन्वर्ट किया जा सकता है। कभी कभी कुछ प्रश्न ऐसे भी मिलते हैं जिन प्रश्नों पर भी आप अपना कमांड दिखा सकते हैं, जिसमें हम पूर्णांक भाग भी इन्वॉल्व कर देते हैं। जैसे 2.13 के ऊपर बार है, आप ऐसे को अगर कन्वर्ट करना चाहते हैं तो 2 को बाहर कर लीजिए, 2 सही पूरा लिखिए यहां पर, बाकी चीजें वैसे ही कन्वर्ट कर लीजिए, 13 माइनस 1 बटा 9 0, तो 2 सही 12 बटा 90 हो गया। 2 सही 12 बटा 90 मतलब 3 चौके 12, 3 30 90, 2 दूना 4, 2 15, तो कहने का मतलब 2 सही 2 बटा 15 हो गया।
ऐसे ही हमने कहा 8.135, वो 35 के ऊपर बार लगा, तो आप लिख सकते हैं 8 होल 135 माइनस 1 बटा 9910। तो कुल मिला के 8 सही 134 बटा 990 हो जाएगा। अभी यह कटेगा, आप 2 से इसको काट सकते हैं, इसको काट सकते हैं, तो काट करके जैसे 2 6 12, 2 दूना 4, 2 चौके 8, 2 9 18, 2 पंचे 10, मतलब हम 8 सही 62 बटा 495 कह सकते हैं। तो जहां तक पॉसिबल रहा करें वहां पर काट सकते हैं आप। कोई भी संख्या इस प्रकार से लिख करके आपको दी गई है तो आपको जैसे जैसे कहा जा रहा है उसी हिसाब से कन्वर्ट कर सकते हैं। इसको 2 सही 125 बटा 999। अगर आपने नियम को अच्छी तरह से पढ़ा है तो मुझे नहीं लगता कि इन तरह के प्रश्नों को करने में आपको कोई समस्या होगी। तो यह एक अप्रोच था जिसके माध्यम से आपने आवर्ती भिन्नों को उनके वास्तविक भिन्न स्वरूप में कन्वर्ट किया और भिन्न के असली टर्म्स पे आप लोग पहुंचे हैं। भिन्न में देखिए हमारे इस लेवल के एग्जामिनेशंस की अगर हम बात करें तो यहाँ पर भिन्नों का यूज, जोड़ घटाव करना, गुणा भाग करना और साथ साथ भिन्नों की तुलना करना, छोटे बड़े क्रम में लिखना, भिन्नों का प्रयोग बड़े प्रश्नों में करना, साथ साथ आवर्ती भिन्नों का बहुत ही बेहतर यूज करना। आवर्ती भिन्नों में इनके अलावा भी आवर्ती भिन्नों का जोड़ घटाव भी आता है, तो जो हम एक नई श्रृंखला में आपको समझाएंगे और सिखाएंगे। इसके साथ साथ भिन्नों के और टर्म्स को और पहलू को भी डिस्कस किया जाएगा, पढ़ा जाएगा। आज की इस क्लास में आप भिन्नों के इस पहलू को आप लोग अच्छी तरह से सीखिए, समझिए। नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसके आगे की बात पर कंटिन्यू डिस्कशन करेंगे। आज की क्लास को यहीं पे समाप्त किया जाएगा। नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं नए अप्रोच, नए सिस्टम के साथ। बहुत बहुत आप सभी का धन्यवाद।
TARGET with Alok online institute से मैं गौरव रंजन, आपका भूगोल एवं पर्यावरण का अध्यापक। हम तैयारी करा रहे हैं आपको जो आगामी परीक्षा आपकी TET Uttar Pradesh teacher ability test, जिसमें आपको मैं पर्यावरण और भूगोल का पोर्शन कंप्लीट कराऊंगा। पर्यावरण में आपका जितना भी है भारत का भूगोल, विश्व का भूगोल और आपका पर्यावरण, तो उस पूरे टॉपिक को मेरे द्वारा कंप्लीट कराया जाएगा। आइए, तो आज से पहले आपने मुझसे जितना भी पढ़ा है उसको एक बार मैं रिकॉल करा देता हूं आपको, उसके आगे बढ़ जाते हैं हम। मैंने आपको पर्यावरण समझा दिया, पारिस्थितिक तंत्र समझा दिया, अजैविक घटक समझा दिए और जैविक घटक। अजैविक घटकों में हमने पिछले वीडियो में ये देखा था वायुमंडल और वायुमंडल की विशेषताएं जानी थी, साथ ही साथ हमने वायुमंडल का संगठन जाना था। आज एक नया शब्द है आपके सामने और नया शब्द आपके सामने है BIOME, biome. एक आपके सामने आज नया शब्द है और जो नया शब्द है इस नए शब्द का नाम है बायोम।
तो हमें आज पहली बात तो ये जानना है कि आखिर ये बायोम है क्या और बायोम हम क्यों पढ़ेंगे, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। बायोम कितने प्रकार के होते हैं, अगर आपको बायोम समझ में आ गए तो आपको यहाँ से ज्योग्राफी के कई सारे क्वेश्चन आपके यहाँ से कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक ना। जो जिसको मैं बाद में ज्योग्राफी में तो कंप्लीट कराऊंगा ही, आपको पहले से पता चल जाएगा कि हाँ सर मैं ये पढ़ चुका हूँ और आपका उसको उस प्रश्न का आंसर आपको बखूबी आ भी जाएगा। चलिएगा, तो पहला क्वेश्चन है हमारा कि बायोम है क्या। तो बायोम एक ऐसा क्षेत्र है, एक ऐसा क्षेत्र, एक ऐसा क्षेत्र, बायोम एक ऐसा क्षेत्र होता है जहां पर एक से अधिक या एक से अधिक ना क्या ऐसा कह लेते हैं, बायोम एक ऐसा क्षेत्र होता है जहां पर एक प्रजाति के जीव जंतु या पेड़ पौधे निवास करते हो। एक प्रजाति के जीव जंतु या पेड़ पौधे, जीव जंतु या पेड़ पौधे निवास करते हो या पाए जाते हो, निवास करते हो, निवास करते हो। दूसरे शब्दों में ये मेरे द्वारा बनाई गई डेफिनेशन है, आप किताबी भाषा पढ़ेंगे तो किताबी भाषा में आपको बायोम की डेफिनेशन नहीं मिलेगी। एक जैव विविधता का या एक ऐसा भौगोलिक क्षेत्र है जहां पर पाए जाने वाले जीव जंतुओं की विशेषताएं, सामान्य लक्षण और विशेषताएं एक समान होते हैं। आप बताइएगा, कोई भी जीव जंतु है तो उसकी सामान्य विशेषताएं अपनी प्रजाति के समान ही होगी। उत्तर भारत के लोग और दक्षिण भारत के लोग दो अलग अलग भौगोलिक क्षेत्र अलग अलग है, उत्तर भारत के लोग और दक्षिण भारत के लोग। तो उत्तर भारत के लोगों की जो विशेषताएं होंगी वो उत्तर भारत के लोगों से ही मिलेंगी ना, या दक्षिण भारत के, तो केवल उत्तर भारत। और दक्षिण भारत के जो लोग होंगे उनकी विशेषताएं दक्षिण भारत के लोगों से मिलेंगी। तो एक हमने ऐसा क्षेत्र क्रिएट कर दिया, एक ऐसा क्षेत्र बना दिया जहां पे पाए जाने वाले जीव जंतु और पेड़ पौधों की सामान्य विशेषताएं या सामान्य लक्षण एक समान होते हैं। अभी आपको मैं डिस्क्राइब करूंगा और तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। तो बायोम क्या होता है? बायोम एक ऐसा क्षेत्र होता है जहां पर पाए जाने वाले जीव जंतु और पेड़ पौधे, चाहे जीव जंतु चाहे पेड़ पौधे यानी जैविक घटक, जीव जंतु और पेड़ पौधों की सामान्य लक्षण या विशेषताएं एक समान होती हैं, तो ऐसे क्षेत्र को हम बायोम कहते हैं। या एक ऐसा क्षेत्र जहां पर एक प्रजाति के जीव जंतु या पेड़ पौधे निवास करते हों, निवास करते हों, इस डेफिनेशन को याद रखना, निवास करते हों, उस क्षेत्र को बायोम कहते हैं, उस क्षेत्र को बायोम कहते हैं। उस क्षेत्र को क्या कहते हैं? उस क्षेत्र को हम एक नाम दे देते हैं, उस क्षेत्र को नाम दे देते हैं बायोम। इसको मैं मिटा नहीं रहा हूं, दूसरा पेज ले लेता हूं। अब देख, बायोम के प्रकार या बायोम का वर्गीकरण। तो बायोम के प्रकार, बायोम को दो भागों में बांट दिया गया। बायोम के प्रकार, इन बायोम के जो प्रकार हैं, इन बायोम के प्रकार को हमने दो भागों में बांट दिया। एक को हमने नाम दे दिया स्थलीय बायोम, एक क्या है हमारा, एक है स्थलीय बायोम, स्थलीय बायोम। और दूसरा हमारा हो जाता है जलीय बायोम। एक स्थलीय बायोम, दूसरा जलीय बायोम। स्थलीय बायोम और कौन सा बायोम? स्थलीय बायोम। एक हो गया हमारा स्थलीय बायोम और दूसरा जलीय बायोम। अब स्थलीय बायोम को हमने कई सारे भागों में बांट दिया। जैसे स्थलीय बायोम के अंतर्गत क्या आ जाता है हमारा, तो स्थलीय बायोम को हमने कई सारे भागों में बांट दिया। जैसे घास बायोम, घास पढ़ेंगे हम लोग, घास बायोम, घास। दूसरा हम पढ़ेंगे फॉरेस्ट, वन बायोम, वन बायोम, घास वन। तीसरा हम लोग क्या पढ़ेंगे? तीसरा हम पढ़ेंगे मरुस्थलीय बायोम, मरुस्थलीय बायोम, मरुस्थलीय बायोम। और चौथा हम पढ़ेंगे टुंड्रा बायोम। चौथा क्या पढ़ेंगे? टुंड्रा, टुंड्रा बायोम, ठीक है ना। ये चार बायोम है, ये चार बायोम है। इन चार बायोम को हमने धरातलीय बायोम के अंतर्गत शामिल किया है। अभी बताइएगा, घास होगी तो घास और वन, जो वन पाए जाते हैं, वन दो प्रकार के होते हैं, सदाबहार वन और पर्णपाती वन। तो सदाबहार वन की विशेषताएं अलग होंगी, पर्णपाती वनों की विशेषताएं अलग होंगी। इनको वन बायोम के अंतर्गत रख दिया। मरुस्थल में भी झाड़ियां पाई जाती हैं और मरुस्थल में जो झाड़ियां पाई जाती हैं वो कटीली झाड़ियां होती हैं। तो वन यहाँ पर भी है, वन यहाँ पर भी है। मरुस्थलीय बायोम में भी वन पाए जाएंगे जिनको हम कटीली झाड़ियां बोलते हैं। जैसे कैक्टस है आपका, नागफनी है। तो कैक्टस और नागफनी की विशेषताएं एक समान होंगी, क्यों? क्योंकि वो मरुस्थल में पाई जा रही है। जो वनों में पाए जाएंगे, जैसे पतझड़ वनों के अंतर्गत आपका नीम है, बरगद है, पीपल है, ये आते हैं, तो इनकी विशेषताएं एक समान होगी। तो हमने आपको डेफिनेशन क्या लिखाई थी कि एक ऐसा स्थान जहां पर रहने वाले जीव जंतु या पेड़ पौधों के सामान्य लक्षण या विशेषताएं एक समान हो तो उस क्षेत्र को हम बायोम कहते हैं। क्लियर है? तो बायोम की डेफिनेशन। अब जलीय बायोम, जलीय बायोम को हमने तीन भागों में बांट दिया। पहला बायोम हमने जलीय बायोम में लिखा खुला समुद्र। खुला समुद्र पढ़ेंगे हम लोग। खुला समुद्र के अंतर्गत आपका क्या आता है, ये सारी चीजें पढ़ेंगे। दूसरा हम लोग पढ़ेंगे खुला समुद्र के बाद प्रवाल भित्ति। खुला समुद्र के बाद हम लोग पढ़ेंगे प्रवाल भित्ति, और प्रवाल भित्ति के बाद हम लोग क्या पढ़ेंगे तीसरा, तो खुला समुद्र, प्रवाल भित्ति, और प्रवाल भित्ति के बाद हम लोग पढ़ेंगे आर्द्र भूमि, जिसको हम नम भूमि या दलदल भूमि भी कहते हैं। आर्द्र भूमि जिसको हम नम भूमि या दलदल भूमि के नाम से भी जानते हैं। तो ये हो गया स्थलीय बायोम एक साइड, और एक साइड मैंने लिखा जलीय बायोम। इसी को हमको एक एक से समझना है। ये मैं जब ज्योग्राफी पढ़ाऊंगा जब आपको अलग से इनको रिपीट करूंगा, ठीक ना। अब इनको हम लोग एक बार एक अच्छी तरीके से अगर एक बार आपने समझ लिया तो ये प्रॉमिस है मेरा, ये आप कभी नहीं भूलेंगे, ठीक ना। ये प्रॉमिस करता हूं मैं आपसे, ये आप कभी भूल नहीं पाएंगे। आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, फिर हम लोग आगे बढ़ जाते हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा एक।
एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, फिर हम लोग आगे बढ़ जाएंगे। चलिए हम लोग आगे बढ़ जाते हैं। मैं सबसे पहले आपको आज जो पढ़ा रहा हूं वो वन बायोम पढ़ाता हूं। मैं वन बायोम से स्टार्ट कर रहा हूं। वन बायोम को समझने से पहले आपको अक्षांश देशांतरों का या अक्षांश रेखाओं का अच्छे से ज्ञान होना चाहिए, बोध होना चाहिए। आप जब सुपर टेट की तैयारी करेंगे, जब आपको अक्षांश देशांतर पढ़नी है, आपका पहला एक टॉपिक होता है अक्षांश देशांतर, ठीक ना। चलिएगा, तो इसमें हम देखते हैं। सबसे पहले मैं आपको कुछ चीजें ज्योग्राफी की हैं जिनको मैं आपको समझाना चाहता हूं, अच्छे से आप समझ लीजिएगा। अगर एक बार आपने समझ लिया तो ये मेरा प्रॉमिस है आपसे, आप कभी नहीं भूलेंगे। ये यहाँ पे लिखता हूं मैं, ये मेरा पृथ्वी है, मेरा नहीं है बल्कि हमारा पृथ्वी है, ये हमारी पृथ्वी है। मैंने गोल ये आपके लिए एक पृथ्वी बना दी और इस पृथ्वी के बीचों बीच से एक रेखा गुजरती है और पृथ्वी के बीचों बीच से जो रेखा गुजरती है, इस रेखा का नाम है विषुवत रेखा। विषुवत रेखा का नाम क्या है? विषुवत रेखा। मान इसका 0 डिग्री अक्षांश होता है। विषुवत रेखा भी बोलते हैं, भूमध्य रेखा भी बोलते हैं, इंग्लिश में इक्वेटर कहते हैं। टर्मिनोलॉजी लिखते जा रहा हूं मैं, इक्वेटर बोलते हैं, इक्वेटर, ठीक ना। विषुवत रेखा पर हमारी पृथ्वी ऐसी नहीं है जैसे मैंने बनाई, हमारी पृथ्वी समान अक्ष से 23.5 डिग्री झुकी हुई है, 23.5 डिग्री झुकी हुई है। तो झुके होने के कारण विषुवत रेखा पर सूर्य की सीधी किरणें पड़ती हैं। अब विषुवत रेखा पर जब सूर्य की सीधी किरणें पड़ती हैं तो जहां पर सूर्य की सीधी किरणें पड़ेंगी वहां का टेम्परेचर अधिक होता है। तो यहां पर विषुवत रेखा पर टेम्परेचर सबसे अधिक टेम्परेचर पाया जाता है। यदि किसी अक्षांश रेखा पर सर्वाधिक तापमान पाया जाता है तो वह जो अक्षांश रेखा है उस अक्षांश रेखा का नाम है विषुवत रेखा। आप जानते हैं यहाँ पर जो सबसे टॉप होता है यहाँ पर 90 डिग्री एन होता है। इसको हम एन क्यों कह रहे हैं? ये विषुवत रेखा है, पृथ्वी को समान रूप से दो बराबर भागों में बांटती है। ऊपर वाला भाग उत्तरी गोलार्ध है और इस उत्तरी गोलार्ध को हम नॉर्थ हेमिस्फीयर इंग्लिश में एन से रिप्रेजेंट करते हैं, और जो नीचे वाला भाग होता है उसको हम साउथ हेमिस्फीयर यानी दक्षिणी गोलार्ध बोलते हैं और इसको हम एस से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे रिप्रेजेंट करते हैं? एस से। तो यहाँ पर 90 डिग्री एन हमें क्या बताता है? ये हमें बताता है एक अक्षांश रेखा है जिसका मान है 90 डिग्री, और ये 90 डिग्री अक्षांश रेखा 90 डिग्री लैटिट्यूड ये जिस गोलार्ध में है उस गोलार्ध का नाम है नॉर्थ यानी उत्तरी गोलार्ध में है। वैसे यहां पर भी एक रेखा होती है और यहां पर जो रेखा होती है उसका रेखा का मान होता है 90 degree S. 90 degree S, S का मतलब है साउथ हेमिस्फीयर, साउथ दक्षिणी गोलार्ध। एस का अर्थ क्या है? तो यहां पर है दक्षिणी गोलार्ध। बाबू उत्तरी ध्रुव को हम नॉर्थ पोल बोलते हैं, उत्तरी ध्रुव। इसको 90 डिग्री को हम नॉर्थ पोल बोलते हैं, हिंदी में उत्तर ध्रुव। और इस वाले भाग को हम दक्षिण ध्रुव बोलते हैं, इंग्लिश में बोलते हैं साउथ पोल।
तो एक हो गया आपका नॉर्थ पोल यानी उत्तर ध्रुव और एक हो गया आपका साउथ पोल यानी दक्षिण ध्रुव। बाबू आप जैसे जैसे विषुवत रेखा से या तो ऊपर की ओर जाइएगा, विषुवत रेखा से ऊपर की ओर 90 डिग्री की ओर, या विषुवत रेखा से कहां की ओर जाइएगा, नीचे की ओर। या तो आप विषुवत रेखा से ऊपर की ओर जाइए, 0 डिग्री है कहीं पर, 1 डिग्री होगा, 2 डिग्री होगा, 3 डिग्री होगा, कहां तक पहुंच जाएंगे, 90 डिग्री तक। वैसे नीचे भी कहीं पर 1 डिग्री होगा, 2 डिग्री होगा, 3 डिग्री होगा, कहां तक पहुंच जाएंगे, 90 तक। तो आप विषुवत रेखा से या तो 90 डिग्री की ओर जाइए यानी नॉर्थ पोल की ओर जाइएगा, या विषुवत रेखा से आप साउथ पोल की ओर जाइएगा, हमेशा तापमान में कमी पाएंगे, हमेशा तापमान में कमी पाएंगे। यदि यहां पर विषुवत रेखा पे तापमान 30 डिग्री सेंटीग्रेड है तो आप जैसे जैसे ऊपर बढ़ते जाएंगे तापमान कम होता जाएगा, कहीं 29, कहीं 28.5, कहीं पर 28, इस प्रकार से कहीं पे 25, कहीं पे 22, धीरे धीरे कम होता जाएगा। तो विषुवत रेखा से आप या तो ऊपर जाइएगा या विषुवत रेखा से नीचे जाइएगा, हमेशा तापमान में कमी आती है। तो अगर आपसे पूछा जाए वह कौन सा अक्षांश है जहां पर तापमान सबसे कम पाया जाता है, तो आप बताएंगे वह कौन सा अक्षांश है जहां पर तापमान सबसे कम पाया जाता है। दो अक्षांश हमारे, 90 डिग्री एन जिसको हम नॉर्थ पोल बोलते हैं और 90 डिग्री एस जिसको हम साउथ पोल बोलते हैं, यानी उत्तर ध्रुव और दक्षिण ध्रुव, यानी उत्तर ध्रुव और दक्षिण ध्रुव। अब मैं आपको थोड़ा हटके पढ़ा रहा हूं, जैसा कि आप लोग पढ़ते होंगे, ये थोड़ा हटके क्लास है, थोड़ा समझना जानता है, कॉन्सेप्ट जानता है। बाबू हम किसी भी अक्षांश रेखा पर तापमान ज्ञात कर सकते हैं। यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है दिन, अक्षांश रेखा आखिर हम पढ़ते क्यों हैं? क्योंकि अक्षांश रेखा के द्वारा हम किसी भी स्थान का टेम्परेचर ज्ञात कर सकते हैं। अक्षांश रेखाओं के द्वारा हम किसी भी स्थान का टेम्परेचर ज्ञात कर सकते हैं। तो हम टेम्परेचर ज्ञात कैसे करेंगे? कोई भी दो आपको अक्षांश रेखा दे दी जाए और आपसे पूछा जाए कहां पर तापमान अधिक और कहां पर तापमान कम है, तो आप बता दीजिएगा। तो उसके लिए मैं आपको एक गुरु मंत्र दे रहा हूं, एक फॉर्मूला दे रहा हूं, ठीक ना। इस फॉर्मूले को लगा लीजिएगा और आंसर आपका आ जाएगा। फॉर्मूला आपके पास ये है, मैं आपको एक फॉर्मूला बताता हूं, ये मैंने ही जनरेट किया इस फॉर्मूले को। फॉर्मूला ये है, अक्षांश रेखा का मान, वैल्यू ऑफ लैटिट्यूड लाइन, अक्षांश रेखा का मान, अक्षांश रेखा का मान, वैल्यू ऑफ लैटिट्यूड लाइन, इसका इनवर्स रिलेशन है 1 बाई टेम्परेचर, 1 बटे तापमान से, तापमान, ठीक ना। तो अक्षांश रेखा का विपरीत संबंध होता है तापमान से। अक्षांश रेखा का विपरीत संबंध होता है किससे? तो अक्षांश रेखा का विपरीत संबंध होता है आपके किससे? तापमान से। यानी अक्षांश रेखा का मान यदि बढ़ता है तो तापमान में कमी आएगी, और यदि अक्षांश रेखा का मान छोटा होता है तो तापमान में वृद्धि होगी। यही बात हुई भाई, इनवर्स है, विपरीत है, विपरीत करते ही होता है। आपसे कहता है एक ए शहर है और एक बी शहर है, ए शहर की अक्षांश रेखा है 0 और बी शहर की अक्षांश रेखा है 90 डिग्री। ना तो एन ना एस, बस 90 डिग्री कह रहा है। एन भी हो सकता है और एस भी हो सकता है। तो कह रहा है कि एक ए है 0 डिग्री अक्षांश इसका और बी है जिसका अक्षांश है 90 डिग्री। अब बताइएगा इन दोनों वैल्यू में कौन सी वैल्यू अधिक है और कौन सी वैल्यू कम है, यानी कौन सी वैल्यू का मान ज्यादा है और कौन सी वैल्यू का मान कम है। 0 और 90 डिग्री में कौन बड़ा, तो 90। हम इनमें तुलना कर लेते हैं तो 90 डिग्री बड़ा है यानी अक्षांश रेखा का मान बड़ा है तो तापमान अपने आप क्या हो जाएगा, तो तापमान अपने आप कम हो जाएगा। और इन दोनों में तुलना करना है, 90 का मान छोटा, 90 का के मान से 0 डिग्री का मान छोटा होता है तो यहाँ पे छोटा है तो इसको हम क्या लिख लेंगे, यहाँ का तापमान अधिक हो जाएगा। इसका मान छोटा है तो यहाँ का तापमान अधिक। यही तो मैं कह रहा हूं कि 0 डिग्री पे तापमान सबसे अधिक होगा और 90 डिग्री पे तापमान, 90 डिग्री पे तापमान सबसे कम होगा। कोई भी दो अक्षांश रेखा दी जाएंगे आप निकाल लेंगे। जैसे उदाहरण के तौर पर कहता है एक ए शहर है, एक बी शहर है। ए शहर की अक्षांश रेखा है 23 डिग्री और बी शहर की रेखा है, मान लीजिएगा बी शहर की रेखा है 49 डिग्री। बताइएगा दोनों में कहां का तापमान कम होगा और कहां का तापमान अधिक होगा। बाबू आप जानते हैं किसका मान छोटा है, 23। दोनों में 23 और 49 में कौन संख्या छोटी, 23। तो यदि अक्षांश रेखा का मान छोटा है तो तापमान यहां का अधिक हो जाएगा, और दोनों में इसका मान बड़ा है तो इसका मान बड़ा है तो यहां का तापमान कम हो जाएगा। बस हो गया, सॉल्व हो गया। अब चलिए, ये तो मैंने थोड़ा आपको हटके पढ़ाया अक्षांश देशांतर। अब अक्षांश देशांतर के द्वारा हम तापमान ज्ञात करते हैं। तापमान का यहां से क्या संबंध, देखिएगा। आज की बात कर रहे हैं हम, जुलाई है, जुलाई की बात हो रही है, जुलाई मंथ की बात हो रही है। जुलाई में बारिश हो रही है, रोज रिमझिम रिमझिम बारिश हो रही है। अब देखिएगा कि जुलाई के पहले जून था, जून का टेम्परेचर बहुत अधिक था, यानी जून में तापमान बहुत अधिक था, जून माह में तापमान बहुत अधिक था। अब मुझे इसको मैं मिटा दे रहा हूं, ठीक ना। आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, फिर मैं इसको मिटा देता हूं। आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, फिर मैं इसको मिटा देता हूं। चलिए ले लिए, मैं इतना आधा भाग इसका मिटा देता हूं, इतना भाग मैं इसका मिटा दे रहा हूं। चलिए, आप जानते हैं कि जून में टेम्परेचर अधिक था, जून में टेम्परेचर बहुत अधिक था, बहुत भीषण गर्मी पड़ रही थी। जून के बाद कौन सा मंथ आता है? जून के बाद जो मंथ आता है वो है जुलाई। और जुलाई में आप जानते हैं कि जुलाई में बारिश होती है। तो तापमान, जब गर्मी थी तो गर्मी के बाद जो ऋतु आई वो वर्षा ऋतु आई। तो गर्मी के बाद वर्षा ऋतु क्यों आती है भाई? जून में गर्मी होती है और जुलाई आते आते वर्षा होने लगती है। ऐसा भी तो हो सकता था कि जून के बाद बरसात की जगह सर्दी का मौसम आ जाए, नहीं, क्योंकि गर्मियों के मौसम में यानी जून के मौसम में टेम्परेचर अधिक होने के कारण जो जल होता है वो जल का वाष्पीकरण होता है, और जल के वाष्पीकरण से बादल बनते हैं और बादलों के बनने के बाद बारिश हो जाती है।
इसलिए तापमान, गर्मी के बाद कौन सी ऋतु आती है? वर्षा। मतलब यहां से मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि जहां पर बाबू तापमान अधिक होगा वहां की वर्षा अधिक होगी। जहां का तापमान अधिक होगा वहां की वर्षा क्या होगी? जहां का तापमान अधिक होगा वहां की वर्षा अधिक होगी। अब आपके पास दो गमले हैं, एक गमला है जिसमें आप डेली पानी डालते हैं, इसमें आप डेली वाटर डाला जा रहा है, इसमें वाटर डालते हैं, और एक गमला है जिसमें कभी पानी नहीं डालते हैं, इसमें पानी नहीं डाला जा रहा। आप बताइएगा, एक गमले में डेली पानी डाला जाता है और एक गमले में कभी पानी नहीं डाला जाता, किस गमले में घास या किस गमले में पेड़ पौधों का विकास अधिक होगा? जिस गमले में डेली पानी डाला जाएगा। मतलब कहने का अर्थ मेरा ये था आपसे, कहने का अर्थ मेरा ये था कि जहां पर वर्षा अधिक होगी, जहां पर वर्षा अधिक होगी वहां पर पेड़ पौधों की संख्या अधिक होगी, यानी जहां पर वर्षा अधिक होगी वहां पर वनस्पतियों की संख्या अधिक होगी, यानी वहां की वनस्पति कैसी हो जाएगी? वहां की वनस्पति सघन हो जाएगी। आप देखिएगा जुलाई चल रहा है, अभी बरसात होगी, लगातार बरसात होने के बाद आपको हर एक जगह हरा भरा दिखाई देगा। क्यों? क्योंकि धरातल को जैसे ही जल मिल जाता है तो धरातल से कई प्रकार की वनस्पति, कई प्रकार के पेड़ पौधों का जन्म हो जाता है। बस इतना मुझे समझाना था, अब सब कुछ हो गया। तो जहां पे तापमान अधिक वहां पे वर्षा अधिक, और जहां पे वर्षा अधिक वहां की वनस्पति सघन। आपको बस यही एक याद रखना है। चलिए नया पेज से हम नई चीज सीखते हैं। अब फिर से हमने अपनी एक पृथ्वी को बनाया है, ये हमारी पृथ्वी है, यहां पर एक रेखा है 0 डिग्री अक्षांश, यहां पर एक रेखा है जिसका नाम है कर्क रेखा, और कर्क रेखा की जो वैल्यू है वो है 23.5 डिग्री नॉर्थ, और यहां पर एक रेखा है जिसका नाम है मकर रेखा, और मकर रेखा की जो वैल्यू है वो है 23.5 डिग्री एस। ऊपर वाली 23.5 डिग्री एन यानी कर्क रेखा। तो बाबू जो कर्क रेखा है, कर्क रेखा से मकर रेखा के जो बीच का क्षेत्र होता है, कर्क रेखा से मकर रेखा के बीच वाले क्षेत्र को हम एक नाम दे देते हैं, नाम दे देते हैं उष्णकटिबंध। क्या नाम दे देते हैं? उष्णकटिबंध। और उष्णकटिबंध, यहां पर एक रेखा है जिसका मान है 66.5 डिग्री एन, यहां पर भी एक रेखा है जिसका मान है 66.5 डिग्री एन, सॉरी यहां पर 66.5 डिग्री एस हो जाएगा साउथ, क्योंकि दक्षिण में है। बाबू इस 23.5 से 66.5, 23.5 से कहां तक? 66.5 तक। तो ऊपर भी तो है 23.5 से कहां तक? 66.5 तक। तो 23.5 से 66.5 के जो बीच का क्षेत्र होता है, 23.5 से 66.5 के बीच वाला क्षेत्र, यानी तो 23.5 से 66.5 के बीच का जो क्षेत्र होता है इसको हम उपोष्ण कटिबंध कहते हैं।
क्या बोलते हैं? कटिबंध। कटिबंध क्या है? दो अक्षांश रेखाओं के बीच के क्षेत्र को हम कटिबंध कहते हैं। तो 23.5 से 6.5, अरे भाई 23.5 से 6.5 नॉर्थ में ही नहीं है, बल्कि 23.5 से 6.5 नीचे भी है, तो हम इसको भी उपोष्ण कटिबंध कह देंगे। अब अंतर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका उत्तरी उपोष्ण कटिबंध और ये हो जाएगा आपका दक्षिणी उपोष्ण कटिबंध। यानी उष्ण कटिबंध कर्क रेखा से मकर, यानी उष्ण कटिबंध की वैल्यू कहां से कहां तक? 23.5 नॉर्थ से 23.5 डिग्री एस, और उपोष्ण कटिबंध की 23.5 से 6.5 एन भी हो सकती है और 23.5 से 6.5 एस भी हो सकती है, ठीक ना। इसमें एक और है, मान लीजिएगा ये पृथ्वी है और यहां पर एक रेखा है 0 डिग्री और यहां पर एक रेखा है 5 डिग्री एन और यहां पर एक रेखा है 5 डिग्री एस। तो 5 डिग्री एन से 5 डिग्री एस के बीच का जो क्षेत्र होता है इसको विषुवत रेखीय क्षेत्र कहते हैं। कौन सा क्षेत्र बोलते हैं? विषुवत रेखीय क्षेत्र। विषुवत रेखा के आसपास का क्षेत्र, विषुवत रेखा से 5 डिग्री नॉर्थ और विषुवत रेखा से 5 डिग्री एस, तो विषुवत रेखीय क्षेत्र बोला जाता है, ठीक ना। इसको याद रखिएगा, ठीक ना। चलिए अब हम इसी को मिटा के इसी में एक आपको वन पढ़ाते हैं। अगर हम बात करें वनीय बायोम की, अगर हम बात करें वनीय बायोम की, तो वन बायोम हम आपको समझाते हैं। देखिएगा जो आपका वन बायोम है, वन बायोम, इस वन बायोम को हमने दो भागों में विभाजित कर दिया। इस वन बायोम को हमने दो भागों में विभाजित कर दिया। पहला विषुवत रेखीय वन बायोम, विषुवत रेखीय वन बायोम, विषुवत रेखीय वन बायोम, कौन सा वन बायोम? विषुवत रेखीय वन बायोम। और दूसरा हो जाएगा उष्णकटिबंधीय वन बायोम, उष्ण कटिबंधीय वन बायोम। एक विषुवत रेखीय और दूसरा कौन सा? उष्णकटिबंधीय, ठीक ना भाई। विषुवत रेखा का विस्तार कहां से कहां तक, विषुवतीय बायोम का विस्तार कहां से कहां तक है? तो विषुवत रेखीय बायोम जो है कहां से कहां तक है? अभी बताया 5 डिग्री एन से लेकर 5 डिग्री एस तक। और उष्णकटिबंध कहां से कहां तक होता है? 23.5 डिग्री नॉर्थ से 23.5 डिग्री एस, ठीक ना। अब बताइएगा, एक अक्षांश रेखा है 23.5 डिग्री और एक अक्षांश रेखा है 5 डिग्री, कौन सी अक्षांश रेखा का मान बड़ा है? 23.5। हमने आपको एक फॉर्मूला बताया, फॉर्मूला ए लिखा है आपके सामने, फॉर्मूला मिटा दिए थे, है ना, फॉर्मूला मिटा दिए थे आप। फॉर्मूला मैंने आपको ये बताया था कि अक्षांश रेखा का मान का तापमान से विपरीत संबंध होता है। तो अगर अक्षांश रेखा का मान छोटा है तो तापमान बड़ा होना चाहिए, यही समझा है ना। तो 5 और 23 में कौन सा छोटा? 5, तो यहां का तापमान अधिक होगा।
बस समझ गए पूरा इतना। यहाँ का तापमान अधिक होगा और यहाँ का जो तापमान होगा इसके अपेक्षा यहाँ का तापमान जो होगा वो तापमान यहाँ की अपेक्षा किसकी अपेक्षा, उष्णकटिबंधीय वन बायोम का तापमान विषुवत रेखीय वन बायोम की अपेक्षा क्या होगा, कम होगा। अब बताइएगा ये अगर यहाँ पे तापमान अधिक है तो यहाँ पर वर्षा भी अधिक होगी, और जब यहाँ पर वर्षा अधिक होगी तो यहाँ पर वनस्पतियों का विकास भी अधिक होगा। तो यहाँ की वनस्पति कैसी होगी, वनस्पति पास पास वन होंगे, सघन वन होंगे। इतने सघन वन होते हैं कि ना तो यहाँ पर मानव प्रवेश कर पाता है और ना ही यहाँ पर जानवर, इसलिए हमेशा यहाँ पे शांति छाई रहती है। और शांति छाए रहने के कारण जो आपका विषुवत रेखीय वन बायोम है इसे विश्व का सबसे शांत बायोम कहा जाता है। शांत बायोम क्यों कहा जाता है? क्योंकि यहां पर ना तो इतनी घने जंगल पाए जाते हैं, ना तो उनमें मानव प्रवेश कर पाता है और ना ही उनमें जानवर प्रवेश कर पाता है। आप ये भी बात बखूबी जानते हैं जो हमसे पहले ही पढ़े हैं कि जहां पे वर्षा अधिक होगी वहां पर जो वन पाए जाते हैं उन वनों का नाम क्या है, तो यहां पर जो वन पाए जाएंगे वो वन है आपके सदाबहार वन। अब बात करें कि भारत में, तो भारत में पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट पर और मेघालय के क्षेत्र में सदाबहार वनों का विकास बहुत अधिक हुआ है। केरल में घाटी है जिसका नाम है शांत घाटी। अब जानते हैं उस घाटी का नाम शांत घाटी क्यों है? उस घाटी का नाम शांत घाटी इसलिए है क्योंकि वहां पर ना तो मानव प्रवेश करता है ना ही जानवर। यदि मानव प्रवेश करेगा तो मानव लकड़ियों को काटेगा, और जब मानव लकड़ी को काटेगा तो लकड़ी आवाज करेगी, लकड़ी आवाज करेगी जिसके कारण से वहां पर शोर होगा, नॉइज होगा, ठीक है ना, शोर होगा। तो इसीलिए वहां पर ना तो मानव जाता है ना ही जानवर, इसलिए उस घाटी को नाम दे दिया जाता है शांत घाटी, ठीक ना। तो यहाँ पे कौन से वन पाए जाएंगे? सदाबहार। इतनी ज्यादा सने घने जंगल होते हैं, सघन वनस्पति होती है कि सूर्य का प्रकाश धरातल तक नहीं पहुंच पाता है, धरातल पर नहीं पहुंचता है, सूर्य का प्रकाश धरातल पर नहीं पहुंचता है। मैंने आपको विषुवत रेखीय वन वायु नहीं पढ़ाया, मैंने आपको अप्रत्यक्ष रूप से सदाबहार वन पढ़ाए। कहां पाए जाएंगे? जहां पे तापमान अधिक होगा। कहां पाए जाएंगे? जहां पे वर्षा अधिक होगी। सदाबहार वन सघन होंगी, सदाबहार वन में शांत वायु पाया जाएगा, सदाबहार वन में सूर्य का प्रकाश धरातल पर नहीं पहुंच पाएगा। यहां पर उल्टा, तापमान यदि कम है तो वर्षा की मात्रा भी कम होगी, और वर्षा की मात्रा कम है तो वनस्पति, जो यहाँ की वनस्पति है वो वनस्पति कैसी होगी? वनस्पति विरल पाई जाएगी। वनस्पति कैसी पाई जाएगी? तो वनस्पति विरल पाई जाएगी। अब बताइएगा, यहाँ पे वनस्पति सघन थी, यहाँ पे वनस्पति विरल है। जब यहाँ पे सघन वनस्पति थी तो सूर्य का प्रकाश धरातल पे पहुंच रहा था, और यहाँ पे विरल वनस्पति है तो सूर्य का प्रकाश यहाँ पे नहीं पहुंच रहा था। तो यहाँ पे विरल वनस्पति है तो यहाँ पर सूर्य का प्रकाश धरातल पर पहुंचेगा।
यहां पर बहुत घने जंगल होने के कारण यहां पर ना तो मानव प्रवेश कर पाता और ना ही जानवर, इसलिए यहां पर हमेशा शांति रहती है। जबकि यहां पर विरल वनस्पति पाए जाने के कारण मानव भी प्रवेश करेगा, जानवर भी, इसलिए यह विश्व का कौन सा हो जाएगा? सबसे अशांत बायोम हो जाएगा। कौन सा बायोम? अशांत। तो विश्व का सबसे अशांत बायोम उष्णकटिबंधीय वन बायोम और विश्व का सबसे शांत बायोम तो विषुवत रेखीय वन बायोम, ठीक ना। अगर इसी में हम देखें तो जहां पर उष्णकटिबंधीय वन बायोम है, तापमान कम, वर्षा कम होने के कारण यहां पर जो वन पाए जाते हैं उनको हम किस नाम से जानते हैं? पतझड़ वन। पतझड़ वन या पर्णपाती वन या मानसूनी वन, जो वर्ष के अलग अलग एक निश्चित समय में अपने पत्ते गिरा दें उनको हम पतझड़ वन कहते हैं। तो पतझड़ वन किसकी विशेषता है? उष्णकटिबंधीय क्षेत्र की, यानी पतझड़ वन 23.5 से लेकर 23.5 डिग्री एस तक पाए जाएंगे कर्क और मकर रेखा के बीच में। और सदाबहार वन कहां पाए जाएंगे? तो 5 डिग्री नॉर्थ से लेकर 5 डिग्री एस के मध्य में आपके कौन से वन पाए जाएंगे? सदाबहार, ठीक ना। तो आपका आज मैंने वन पढ़ाया कि वर्षा कहां पर होगी, कहां पे सघन वनस्पति होगी। आज मैंने आपको पहला वन बायोम पढ़ाया जिसका नाम है वन बायोम मैंने पढ़ाया, जिसमें विषुवत रेखी वन बायोम और उष्णकटिबंधीय वन बायोम को हमने देखा। चलिए आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। चलिए एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। चलिए तो आज की क्लास हम यहीं पर समाप्त करते हैं। जो आपका बैच आने वाला है टीटी का, उसके हम लोग प्रिपरेशन करा रहे हैं, ठीक ना। समय पर आपको इससे संबंधित जो भी बैच से संबंधित जो भी जानकारी होंगी वो प्रोवाइड करा दी जाएंगी। आप अच्छे से ख्याल रखिएगा और अच्छे से पढ़ते रहिएगा। धन्यवाद।